हाँ जी, क्या हाल चाल है। बिलासपुर कहते हैं छत्तीसगढ़ के सबसे फेमस डिस्ट्रिक्ट में से एक माना जाता है। यहाँ का airport जो कि bilaspur airport है, कैसे जाएंगे, क्या क्या चीज़ें airport के अंदर, कैसे फ्लाइटें चलती, किस तरीके से बोर्डिंग पास ले सकते हैं, होटल की सुविधा क्या है, पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में दिखाने वाले और यहाँ का सच्चाई जो आपको हैरान कर देगा, जरूर देखें। तो देख सकते हैं, सबसे पहले जब कभी भी आप बिलासपुर का प्लान करते हैं, जो कि बिलासपुर अगर हम airport की बात करें तो यहाँ पे जाने के लिए जो है यह एक जो है नागरिक पब्लिक हवाई अड्डा है। इसके साथ साथ में कस्टम विभाग की उपस्थिति यहाँ पे नहीं है। अगर रनवे पेड की बात करें तो जो है रनवे पेड में है और इसकी लंबाई, उड़ान पट्टी की लंबाई की बात करें तो 5900 फीट है। जैसे ही आप जाते हैं सबसे पहले एंट्री गेट में आपका जो है बैग चेक इन होता है। साथ साथ में आपके पास एक टिकट होना चाहिए जो भी फ्लाइट का आप travel कर रहे हैं, उसके साथ साथ में आपके पास एक आईडी प्रूफ होना चाहिए। ये दोनों चीज़ें लोग के लेके जब जाएंगे तभी आपको यहाँ पे एंट्री दिया जाएगा। तो छत्तीसगढ़ में फेमस जो है डिस्ट्रिक्ट में से एक माना जाता है बिलासपुर, जो कि bilaspur city से 10 किलोमीटर की दूरी पे ये bilaspur airport आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ से फ़्लाइटें, बहुत सारी फ़्लाइटें चलती हैं जो कि आप जा सकते हैं दिल्ली से जबलपुर, इलाहाबाद या इंदौर से, इन सभी जगह पे जो है अभी फ़्लाइटें चलती है, जिसके कारण आपको यहाँ से फ़्लाइटें मिल जाती है। तो एयरलाइंस एयर चलती है जो कि आपको अहमदाबाद, दिल्ली, इंदौर, जबलपुर, इन सभी जगह के लिए आपको मिलेगा यहाँ से फ़्लाइटें। तो इस तरीके से आप travel कर सकते हैं। अगर हम इसका IATA को कोड की बात करें तो PAB है और ICAO का बात करें कोड की तो VEBU है, जो कि जब भी आप सर्च करेंगे तो airport टाइप पब्लिक है, गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ के ऑपरेट करता है इस airport को पूरी तरीके से। और कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। तो बिलासपुर से 10 किलोमीटर की दूरी पे ये मौजूद है, कुछ इस तरीके से है। और यहाँ पे अंदर में ना आपको वॉशरूम की सुविधा, साथ साथ में यहाँ पे खाने पीने का अलग अलग काउंटर बनाया गया है, जहाँ पे आप फूड ट्रैक में खाना वाना खा सकते हैं और then फिर आप travel कर सकते हैं। अगर आपकी फ़्लाइट लेट से है तो कुछ देर आप यहाँ पे वेट कर सकते हैं वेटिंग रूम में। और इसके साथ साथ में यहाँ पे जगह जगह पे सोफे लगाए गए हैं। इसके साथ साथ में लाउंज का भी यहाँ पे आप मज़े ले सकते हैं। तो लाउंज में आपको रुकना है तो लाउंज में भी आप रुक सकते हैं। होटल की बात करें तो होटल आपको airport के बगल पे भी मिल जाएगा, नहीं तो फिर आपको सिटी में, जो कि bilaspur city में बहुत सारे होटल का ऑप्शन होता है, जहाँ पे 500, 400, 300 जिस तरीके से आपका बजट है उस तरीके से आप यहाँ पे होटल लेके और आराम से रुक सकते हैं। होटल जो है कंफर्ट कभी भी जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ से फ़्लाइटें जाती हैं, ये देख सकते हैं इस तरीके से फ़्लाइटें लगती हैं और ये अंदर में जो है आप बैठ के यहाँ पे वेट कर सकते हैं। ये प्रवेश है जहाँ से आप प्रवेश करेंगे, कुछ इस तरीके से बनाया गया। हालांकि अभी जो है ये छोटा airport है, लेकिन धीरे धीरे इसको और भी बड़ा किया जाएगा। लेकिन यहाँ से जो लोग हैं वो आना जाना कर लेते हैं। दिल्ली वगैरह से आपको फ़्लाइटें मिल जाती है। और छत्तीसगढ़ अगर आप प्लान कर रहे हैं तो यहाँ पर आप रुक सकते हैं, नहीं तो फिर रायपुर airport आप उतर सकते हैं। तो यहाँ पर छत्तीसगढ़ में कुछ airport है जहाँ पर जो फ़्लाइटें हैं वो आपको लगातार मिल जाएगा। तो बिलासपुर फेमस में से एक माना जाता है, इसीलिए लोग यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा में travel करते हैं और इस तरीके से आप travel यहाँ पे कर सकते हैं।
तो यहाँ पे आपको एटीएम का भी सुविधा मिल जाता है अंदर में। साथ साथ में अगर आपको घूमना bilaspur के नियरेस्ट में तो उसके लिए एक बूथ मिल जाएगा टूरिस्ट प्लेस के लिए, तो वो आपको घूम दिया जाएगा। और बाहर जब कभी भी आप जाते हैं तो bilaspur से आपको सिटी से बहुत सारी बसें मिल जाएंगी। यहाँ से 12 किलोमीटर की दूरी पे बिलासपुर जंक्शन पड़ जाएगा, रेलवे स्टेशन। वहाँ से आप आएंगे तो वहाँ से आप कैब करें या फिर आपको जो है कैब करके आ सकते हैं या फिर ऑटोज वगैरह करके। और वहाँ से 10 किलोमीटर है, यहाँ से आने के बाद यहाँ पे आपको छोड़ा जाएगा। Then यहाँ से फिर आप अंदर जाके और फिर travel कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप लैंड कर रहे हैं तो यहाँ से देखिए ये एग्जिट होइएगा, यहाँ पे बहुत सारी ये गाड़ियाँ मिल जाएंगी आपको शेयरिंग में, जो कि इन गाड़ियों को पकड़ के और फिर यहाँ से आप जा सकते हैं bilaspur के कोई भी हिस्सों में या फिर छत्तीसगढ़ के और भी हिस्सों में जाना है तो उन सभी जगह पर आप यहाँ पर जा सकते हैं। तो इस तरीके से आप पूरा travel कर सकते हैं। 1942 ईस्वी में इसे ओपन किया गया था। हालांकि प्लेन जो चालू हुआ है फ़्लाइट की वो तो बहुत दिन बाद हुआ है, लेकिन 1942 ईस्वी में इसे ओपन किया गया था इस airport को। और काफ़ी संख्या में अब जो है फ़्लाइटें यहाँ पे चलती हैं, लोगों की जनसंख्या भी काफ़ी ज़्यादा रहता है। तो ये सारी जानकारी था कि मैंने आपको दिया। जबलपुर और इलाहाबाद के रास्ते से दिल्ली के लिए 4x साप्ताहिक उड़ानें हैं जो कि आपको सप्ताह में मिलेगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे travel कर सकते हैं। धीरे धीरे और भी चीज़ें इसमें बढ़ रहा है और आगे और भी बढ़ेंगे। एलिवेशन की बात करें 274 मीटर है और कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। तो ये पूरा जानकारी था। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और देखते रहें। स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा bilaspur निकटतम हवाई अड्डा है इसका। तो इस तरीके से आप travel कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video. और वीडियो bilaspur का आप देख सकते हैं चैनल में क्लिक करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान दें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपके पास भी कोई जानकारी हो तो आप कमेंट में, हम उसका भी जानकारी आपको देंगे। Thank you.